आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि प्लांट का ऐसा कौन सा पार्ट होता है जो कि हेल्प करता है अपवर्ड कंडक्शन में किसका, वाटर, के वाटर का, और हम कह सकते हैं एनिमल्स के अंदर, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम बात करें, sorry water and I think nutrients आएगा क्वेश्चन में, बिकॉज वाटर और न्यूट्रिएंट्स के अपवर्ड कंडक्शन में क्या हेल्प करता है। फर्स्ट ऑप्शन है रूट, सेकंड है स्टेम, थर्ड है लीव्स एंड फोर्थ ऑप्शन है फ्रूट्स। तो बेसिकली दोस्तों हम एक ड्रॉ करते हैं रफ डायग्राम। ये हो गई हमारे प्लांट की रूट और ये हमारा प्लांट है जिसकी यहाँ पर क्या है, लीव्स है, बीच में उसके स्टेम है ऑब्वियसली, और यहाँ पर फ्लावर्स एंड ऑल जो भी है, ठीक है। अब हमसे पूछा है कि अपवर्ड कंडक्शन, अपवर्ड मतलब कि ऊपर की साइड कंडक्शन होना है उसका। तो ऑब्वियसली ये जो रूट्स हैं ना दोस्तों, यही हेल्प करेंगी अपवर्ड कंडक्शन में, बिकॉज ये जो रूट्स हैं इसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं और साथ में इसके अंदर वाटर भी एब्जॉर्ब्ड होता है। तो जब वाटर की ज़रूरत पड़ती है इस प्लांट को, तो कौन इसको अपवर्ड कंडक्शन कौन क्रिएट करेगा, वो ऑब्वियसली रूट ही करेगी, क्योंकि रूट ही ऊपर भेजेगी ना with the help of xylem. तो इसलिए हमारा जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर है ए रूट। बाकी सारे ऑप्शंस इनकरेक्ट है बिकॉज स्टेम यहाँ पर है, लीव्स यहाँ पे है, फ्रूट्स यहाँ पे हैं, तो यहाँ से कैसे अपवर्ड होगा? अपवर्ड मतलब ऊपर जाना, और ऑब्वियसली अर्थ से सबसे क्लोज कौन है, रूट है। इसलिए हमारे क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या होगा, ए रूट। और ये हमेशा यूनिडायरेक्शनल काम करती है, यूनिडायरेक्शनल इन द सेंस कि हमेशा एक ही डायरेक्शन में काम करती है। वाटर और मिनरल्स को जाइलम के थ्रू ऊपर की साइड ही भेजेगी, ये बाई डायरेक्शनल मतलब या फिर मल्टी डायरेक्शनल नहीं कर सकती है, बस नीचे से ऊपर ही कर सकती है, एक ही डायरेक्शन में वर्क करती है। Hence our correct answer is A. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।